Good afternoon ladies and gentleman. सबसे पहले तो स्लाइड प्लीज़। सबसे पहले तो मैं आपको अवगत कराता हूँ कि हमारी जो रिक्रूटमेंट टाइमलाइंस हैं जो हमने डिसाइड की हैं, आपके सामने आपके स्लाइड में हमारा जो रिक्रूटमेंट कलैंडर है वो हमने 25 जून डिसाइड किया था, बट ये कल शुरू हो जाएगा। अभी पता चला कि हमारी जो एक फ़ाइल अप्रूव होनी थी हो गई है, तो ये कल हम शुरू कर देंगे अपना काम जो है। उसके बाद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा फर्स्ट जुलाई ऑनवर्ड्स। एंड जैसा कि एडिशनल सेक्रेटरी साहब ने बताया था अभी कि कोई बदलाव नहीं है अभी तक, जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसीजर प्रोसेसेस अभी तक हो रही हैं पिछले कई सालों में, वही इस बार भी होंगी। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ उसमें कुछ भी नया नहीं है। हम वही उतना ही टाइम ले रहे हैं जितना कि हर बार लेते थे। इस बार थोड़ा सा हम जल्दी कर रहे हैं क्योंकि हमें जल्द से जल्द अग्निवीर को लाना है अपने ट्रेनिंग इस्टेब्लिशमेंट चिल्का में। और आप लास्ट लाइन देखेंगे तो वहाँ पे उनका मेडिकल होगा और जो सेलेक्ट हो जाएंगे मेडिकल में तो फर्स्ट लॉट ऑफ अग्निवीर हमारे जो बेसिक ट्रेनिंग इस्टेब्लिशमेंट है आईएनएस चिल्का उड़ीसा में, वहाँ पे अपनी वो ट्रेनिंग शुरू कर देंगे। तो ये हमारा अभी तक का विजन है और इसको हम, मैं मानता हूँ कि इसको हम पूरी तरह से जितनी टाइम लाइन्स हैं उसको पूरा पूरा करेंगे। परसों से आज के बीच में मैं आपको एक दो, इसको बंद कर दीजिए, ये तो चलने दीजिए, ठीक है, जो लोग देख रहे हैं बाहर टीवी में। परसों से लेके आज के बीच में एक दो नई जो डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो है कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग और डीजी शिपिंग के साथ कई महीनों से बात चल रही थी और येस्टरडे कल ही डीजी शिपिंग ने अपना एक डीजीएस ऑर्डर जिसको कहते हैं 16 ऑफ 2022 उसको इशू किया है। वो केवल अग्निवीर के लिए है कि चार साल की ट्रेनिंग के बाद जब ये अग्निवीर बाहर निकलेंगे तो वो किस किस ट्रेड में सीधे मर्चेंट नेवी में जा सकते हैं डायरेक्ट। उन्हें कई सारे प्रावधान दे रखे हैं। ये ऑलरेडी मीडिया में है, ये सोशल मीडिया में घूम रहा है ये डीजीएस ऑर्डर ऑलरेडी। तो I am sure जो हमारे फ्यूचर अग्निवीर्स हैं नेवी के, उसको भी उसको भी शायद पढ़ रहे होंगे अपनी तैयारी के साथ करने के लिए। इसके साथ ही डीजी शिपिंग ने एक डीजीएस ऑर्डर 17 ऑफ 22 भी कल इशू किया है।
मेरी और डीजी शिपिंग की मुलाकात हुई थी कल और वहीं पे हमने अपना मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी एमओयू एक साइन किया है, जिसके तहत भारतीय नौसेना और shipping ministry but largely the DG shipping will work closely, दोनों एक साथ काम करेंगे। और कई सालों से जो हमारी एक बात अटकी थी वो कल पूरी हो चुकी है, जिससे कि नॉट ओनली अग्निवीर्स बट बाकी नौसेना के अधिकारी और सेलर्स जब वो नौसेना छोड़ेंगे तो वो भी उनकी जो पूरी सी सर्विस है और उनकी जो ट्रेनिंग है वो पूरी काउंट की जाएगी और वो सीधे मर्चेंट नेवी में अपनी नौकरी कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा कल काम हुआ है। कल अच्छा दिन था शायद Monday, and we are very happy that the Ministry of Shipping and the DG Shipping has made this happen. अब मैं आता हूँ ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस की तरह तरफ। कई जगह मैंने सुना, जैसे कि बाकी सर्विसेज में सुना होगा कि अग्निवीर के आने से हमारी ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस कम हो जाएगी। देखिए, हमारी नौसेना का जो विजन है वो है combat ready, credible, cohesive and future ready force. उसमें कोई बदलाव नहीं है। और जैसा कि एयर मार्शल सूरज झा ने बोला, combat readiness, combat preparedness, combat efficiency as far as नौसेना is concern non negotiable. तो हम लोग अग्निवीर्स को लेंगे, उनकी ऐसी ट्रेनिंग करेंगे जिसको हम कहते हैं ड्रिल टू स्किल। उनको जो अगले तीन चार साल में जो करना है उसमें अच्छी ट्रेनिंग करेंगे। पहले बूट कैंप ट्रेनिंग करेंगे चिल्का में, फिर उनको समुंदर में ले जाएंगे, वहाँ पे उनको अवगत कराएंगे एनवायरनमेंट से, क्योंकि जैसा आपको पता है मैं भी एक लैंड लॉक स्टेट से आया हूँ। पहली बार मैंने समुंदर देखा जब मैं ट्रेनिंग के लिए गया था। ऐसे न, बहुत सारे अग्निवीर आएंगे जो उन्हें कभी समुंदर ही नहीं देखा होगा, तो उनको हम समुंदर में ले जाएंगे और उसके बाद उनकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग होगी जो कि चार से छः महीने के बीच में वो हम डिसाइड कर रहे हैं अभी, जिसमें उनको ये सिखाया जाएगा कि अगले तीन साल तक वो क्या काम करने वाले हैं। ये पूरा जो मसला है ये अभी हम लोग इसके ऊपर काम कर रहे हैं, लेकिन जब पहला अग्निवीर 21 नवंबर को चिल्का में रिपोर्ट करेगा तो हमारे पास सब इनके सबके आंसर रहेंगे। उसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि जब ये अग्निवीर समुंदर में पहुंचे और किसी रेडार सिस्टम के सामने बैठा है, किसी सोनार इक्विपमेंट के सामने बैठा है, कोई मशीनरी ऑपरेट कर रहा है, तो वो पूरी तरह से सक्षम हो and he is truly a war fighter.
उसमें और जो अभी सिस्टम जो हो रहा है, एक साल का जो ट्रेनिंग किया हुआ बंदा जो नेवी में आता है, उसमें और इस अग्निवीर में कोई डिफरेंस नहीं होगा। He is ready to fight जब वो समुद्र में हमारे जहाज़ों में रिपोर्ट करेगा। हम लोग अपनी ट्रेनिंग इफेक्टिवनेस में भी ध्यान दे रहे हैं। जैसा कि मैंने बोला, ड्रिल टू स्किल, इसके बारे में आपसे बा, बात कर चुका हूं। हम लोग ट्रेनिंग टाइमलाइंस को थोड़ा सा कंप्रेस करेंगे without affecting the quality of training. More use of simulators, emulators and latest methodology of training, ये भी हम लोग यूज़ करेंगे और uh, इसका काफ़ी उपयोग होने वाला आगे आगे आने वाले दिनों में। हम लोग सोच रहे हैं कि सभी ट्रेनीज को टैबलेट्स एंड ई रीडर्स दिए जाएं, जिससे उनके पास ऑलरेडी जब उनके पास जब भी टाइम हो जो उनको पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं, उनको क्लास में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और we want to improve the trainer to trainee ratio. इससे क्या होगा कि जो एक ट्रेनर जो था वो अगर एक्स नंबर को ट्रेनिंग का दे रहा था तो अभी एक्स माइनस कुछ नंबर्स को ट्रेनिंग देगा। तो obviously the quality of training जो होगी that will be that will offset जो भी हम ट्रेनिंग का ड्यूरेशन कंप्रेस करेंगे। तो ये ये हमारा संक्षिप्त में आपको बताने का उद्देश्य था। और जैसा कि मैंने पहले भी बोला था, हम बिल्कुल 21 नवंबर की तैयारी में हैं और जो भी अग्नि फ्यूचर अग्निवीर इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, आपका हार्दिक स्वागत है। धन्यवाद। जय हिंद।
Lieutenant General Bansi.